माता की भारत माता की भारत माता की बंदे बंदे एसियन गेम्स दोहजारबाईस पैरा एसियन गेम्स दोहजार बाईस तस सैंतिस्वे नेशनल गेम्स में पदक प्राप्त करने वाले और प्रतिभागी खिलाडियों के सम्मान के लिए आयोजित आज के इस कारिकरम में जिनका योग्या मार्ग दर्शन और आस्त्रिबाद हमारे प्रतिष के युवाख खिलाडियों को प्राप्त हुआ है ऐसे केंद्रिय, खेल और युवा, सुचनावियों प्रसारण मंत्री मान्य सियंडॉक सिंग ठाकुर जी उत्तर प्रदीष सरकार में मेरे वरिष्ट सहयोगी काण उप मुख्य मंत्री त्वय सि केशो प्रसाद मोर्या जी सि प्रजेश पाठक जी सि सुरेश खन्ना जी प्रदीष के युवा कल्याण और खेल मंत्री सि ग्रीश चंद यादो जी आज की इस कारिक्रम पस्तित प्रदीष सरकार में सलाकार स्यवनी सवस्थी जी परमुक सचिव खेल विम्या कल्याण स्यालू कुमार जी संजेख प्रसाद जी एल बैंक टिस्वर लू जी खेल के स्यचिव सिस्वहास अलवाई और अन्य सभी अधिकारी गण एसियन गेम्स पैरा एसियन गेम्स नेशनल गेम्स में प्रतिभाग करने वाले और पदक प्राप्त करने वाले हमारे सभी प्रदेश की विभूतियां और प्रदेश बर से आएवे हमारे सभी युवा उत्साई खिलाड़ी और उपस्तित बैनों और भाईयों मैं सबसे पहले इस आयोजन में समय देने के लिए केंद्रिय मंत्रिय मान्यसियन राग सिंग ठागुर जी का आप सभी प्रदेश के खिलाडियों की और से हिर्दे से स्वागत करता हों उनका विनंदन करता हो पिछले दस वर्ष के अंदर देश के अंदर खेल का जो एक माहोल बना है युआ उर्जा के प्रोथसाहन के लिए जो एक नया प्लेट्फॉम प्रदान मंत्री जी ने दिया है आधनिये प्रदान मंत्री जी के विजन को उनकी भावनाओं के निरूप जमीनी धरातल पर उतारने और हमारी इस विवास सक्ति को तलासने और उनको तरासने का कार है जिस प्रतिबदता के साथ उन्होंने किया है आज उसका लाब देश भर का युवा ले रहा है और आधनिये प्रदान मंत्री जी के उसी विजन को मिसन मान करके प्रदेश के अंदर जो कारे प्रारम हुआ है उसी का पेड़ाम है उत्तर प्रदेश के अंदर एसियन गेम्स में पैरा एसियन गेम्स में देश की सबसे बड़ी आवादी यूपी में निवास करती है सोला फीस्ती आवादी यूपी में निवास करती है और हमारे खिलाडी मेडल पर आप्ति किये हैं लगबग 25 फीज दी नेशनल केम्स में भी उत्तर प्रदेश के खिलाडियों ने अच्छा किया है और उसको और भी अच्छा करने के लिए इस सारजिनिक आयूजन किया गया है जिसमें उन सब को सम्मानित किया जा रहा है मैं इस उसर पर सम्मानित होने वाले आप सभी खिलाडियों को आपके परिवार के सदस्यों को आपके मित्रों और सुप्चिंतकों को प्रदेश सरकार की ओर से प्रदेश की जनता की ओर से फिर्दे से बधाई देता हो आप सब के प्रतिसत का विनंदन करते वे अपनी सुपकामनाई भी देता हो पिछला एक सब्ता हम लोगों के लिए प्रदेश की विभूतियों को सम्मानित करने की दिस्यत्यन तो महतुपूर रहा है 22 जन्वरी को 500 वर्सों का दिजार करते वे प्रभू रामलिला अपने भव्य और दिव्य मंदिर में नभ्य युद्या में विराजमान फिर से हुए है पुरा देश और पुरी दुनिया इस उत्साव वर्दक कारिक्रम के प्रति साक्सी बनी है और उसको देखने के लिए उत्सुख है एक एवल रामला के प्रान प्रतिश्टा का ही कारिक्रम आदनिय प्रधान मंत्री जी के करकमलों से नहीं हुआ भारत के गौरव की प्रतिश्टा का कारिक्रम संपन हुआ है भारत के गौरव की प्रतिश्टा का ये कारिक्रम दुनिया ने हाथों हाथ लेकर के इसके प्रति अपना सम्मान बेक्त किया है 24 जन्वरी को उत्तर प्रदेश दिवस के उसर पर हम लोगों ने अपनी तमाम भी बोटियों को सम्मानित किया था इस उसर पर उत्तर प्रदेश गौरव के लिए चंद्रियान अभिहान की जो प्रमुक बैग्यानिक थी सीमती रितु कारिधान वे उत्तर प्रदेश की निवासी है उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान से उन्हें सम्मानित किया गया और सी नमीन तिवारी ये उद्यमी है नए उद्यमी है हजारों नौजवानों को प्रेरिक करने वाले एक नए उद्यमी है उन्हें भी उत्तरब्रदेश गौरोव से सम्मानित करने का कार्य उत्तरब्रदेश सासन ने किया 26 जन्वरी कल भारत का 75 वा गणतंत्र दिवस था गणतंत्र दिवस के उसर पर उत्तरब्रदेश के खिलाडियों में पुरुस वर्ग में खेल का स्रवच पुरुसकार लक्षिमन पुरुसकार और महला वर्ग का रानी जहासी पुरुसकार लक्षिमिबाई पुरुसकार ये दोनों से अधनी राज्यपाल महोद्या के करकमलों से सम्मान उत्तरब्रदेश के खिलाडियों को दिया गया और आज तो और भी प्रफुलित करने वाला च्छण है 189 खिलाडियों को 65 करोड उपे से अधिक की रासी आज यहां पर प्रदान की गई है और ये 7 खिलाडियों को नौकरी के पत्र भी जारी के गए है 50 SP भी है खेल अधिकारी भी है और परिवान विभाग में भी है वायो बेनो यही परिवर्तन होता है जब नित्रत तो अच्छा होता है पहले पैसा दे करके लोग नौकरी खरीदते थे आज सरकार नौकरी भी दे रही है और पैसा भी दे रही है देखा न आपने सुसरी पारूल चौधुरी को साड़े चार करोड रोपय भी मिला है और डिप्टी एसपी का पद भी प्राप्त हुआ हुआ न ये नेत्रितों पे निर्भर करता है आदनिये प्रधान मंत्री जी अपनी उन विभूतियों को जो समाज और राष्ट का गौरो बढ़ा रहे है याद करिये प्रधान मंत्री जी ने अपने महत्वकुन उद्बोधन में 22 जनवरी को एक बात कही थी कि प्रभु राम की प्राण प्रतिष्ठा का कारिक्रम तो हम युद्या में कर रहे है लेकिन यात्रा यहां थमनी नहीं है अब राष्ट के प्रतिष्ठा को पनरस्तापित करने का कारिक्रम देव से देश की यात्रा और राम से राष्ट की यात्रा का सुहारंब होता है अपनी विभूतियों को सम्मानित करना यही राष्ट की प्रतिष्ठा का कारिक्रम है अपने देश की प्रतिष्ठा और गोर्म को स्तापित करना ये सम्मान का कारेकरम उसी का हिस्सा है और इसको प्रोचसाइब करने के लिए पिछले दस वर्सों के अंदर जो कारेकरम चले हैं इसमें खेलो इंडिया खेलो से जो कारेकरम प्रारंबु हुआ प्रदेश में देश के अंदर सांसत खेल कूट प्रतियों किता उत्तरप्देश में खेलो इन्वस्ट्री गेम्स ये सबी आयरजन पूरी पप्यता के साथ संपन्न हुए और खेलो इंडिया सेंटर के स्टापना हर जन्पद में हो रही है और भायों बेनों अब हम लोग भारत सरकार हर जनपत में खेलो इंडिया सेंटर के लिए गोशना कर चुकी है कारवाई को क्रियानिमित कर रही है आज हमने अपने बित्रमंत्री को भी सिले बुलाया है किस बार के वजट में आप भी कुछ गोशना करिए कि भई हम लोग भी उत्तरप्रदेश खेलो सेंटर हर ब्लाक अस्तर पर स्थापित करेंगे इसकी एक रासी खेल विभाग के साथ तै करते हुए मानियस अनराग सिंग ठाकुर जी का मार्ग दर्सन लेते हुए ब्लाक अस्तर पर स्थापित हो क्योंकि उत्तरप्रदेश में सरकार में पहले से तै किया है ये खेलो ब्लाक सेंटर यूपी के जो खेलो यूपी ब्लाक सेंटर जो स्थापित होंगे इसमें कोचेच की स्थाप, कोचेच भी वहाँ पर तैनात हो जितने खिलाडी जो खेल के बाद अपना कुछ समय निकाल सकते एक निश्चित मान दे पर उनको वहाँ पर तैनाती जीजे, सरकार उनको मान दे देगी, बलाकस्तर पर अगर हमारे कोचेच होंगे, तो हमारे खिलाडी और भी अच्छार निकारने का काम कर पाएंगे, और हम बहत्रीन प्रदर्सन देश और दुनिया के अंदर करने में अपनी खिलाडी दे पाएंगे, इस दिसा में खेल विभाग, अपनी कुरी कारियोजना को लेर इस बजट में इसका प्रावधान करें, सरकार ने पहले से संकल्प लिया है, कि हम हर जन्पत में स्टेडियम करेंगे, हर गराम पंचैट में खेल का मैदान और ओपन चिम का निर्मान करेंगे, इस प्रकरिया तो चली रही है, युद दस्तर पर आगे बढ़ रही है, लेकिन साथ साथ, खेल और खिलाडियों के ले भी प्रोच्छान की राज़ी में बिर्दियों, उत्तरवर्देश देश का उन राज्यों में से, अगरणी राज्यों में से एक है, जिसने अब तक पांच सो से दी खिलाडियों को उत्तरवर्देश सरकार में नुक्ति पत्र दे करके नौकरी प्रदान कर दी है, इसमें डिप्टी एसपी के पत्र से ले करके, और पुलिस में भरतिस तक हर एक अस्तर पर उन्हें अस्तान प्रदान किया जा रहा है, आज मेरे सामने बात सामने आई है, कि जो पैरा खिलाडी है, इन के लिए भी बिवस्ता होनी चाहिए, जो मेडल प्राप्त कर रहे हैं, और मैं आज इसके बारे में सासन से कहूंगा कि वास्तों में, इन खिलाडि योगों को भी हम प्लेस्मेंट कर सकें, क्योंकि प्रदान मंतरी जी ने उनके प्रोजसान के लिए बहुत सारी चीज़ें दी हैं, और मुझे लगता है कि उसके लिए एक अस्ताई विवस्ता भी हमें करनी चाहिए, एक आउसर है हमारे सामने, ये हमारे विवोतियां है, इ आप करिए, जब एंसेन गेम्स में गोड मेंडल प्राप्त करने वाली बालिका इस बात को कहती है, कि मैं गोड मेंडल इसले जीती हूँ, क्योंकि हमारे राज्जिय में मुझे डिप्टी एस्पी का प्राप्त होगा, तो मैंने उसी दिन तै किया, मैंने का, पॉलसी तै कर और जब इस दिन समान समार होगा, उस दिन उस बालिका को डिप्टी एस्पी के पत्र की निक्ति पत्र जरूर दो, और मुझे प्रसंता है कि पारूल चौधी के कारण ही आज यहां पर चार डिप्टी एस्पी के भी हम निक्ति पत्र चारी कर दी, लली तो पाधिया पहले प्राप्त कर चुके थे, और साथ-साथ, खेल विभागने भी और परिवान विभागने भी, यह निक्ति पत्र आज अपने जारी किये हैं, यानि यह चीजें दिखती हैं, कि बहुत अब आपके लिए औसर है, और इसलिए प्रदेश के सभी 55 जन्पदों से, हमने कुछ न क खिलाडियों को यहां बुलाया है, इसलिए बुलाया है, इस कारेकरम को आप भी अपने साथ के खिलाडियों को बताइए, अच्छा करेंगे, पैणाम अच्छा लाएंगे, अनुसासित तरीके से रिज़न लेकर के आएंगे, तो सरकार पलक पाउने बिचा करके, केंदर औ हमें अपने आपको तैयार करना है, आप सरकार ने भेर सारी इस्तिसा में प्रियास प्रारम किये हैं, आपने देखा होगा, राज्य सरकार ने क्योल संसाधनी नहीं बढ़ाए हैं, प्रोसान रासी भी बढ़ाई हैं, नौक्रियां भी दे रही हैं, अन्य प्रकार की और भी अच्छे प्रियास करेगी, केवल हम सब को इसके लिए अपने आपको तैयार करना है, आज का यह उसर है जब हम लोग यहां पर अपनी इन विभूतियों को सम्मानित कर रहे हैं, और मुझे प्रसंता है, कि आप सभी लोग प्रदेश के सभी 75 जन्पदों से आज यह नहां पर आए हैं, और इस अवसर पर अब मैं प्रदेश के इन खिलाडियों से कहूंगा, अपनी नियमित प्रसिक्षन के लावा, जो हमारी स्पोर्स, मैं खेल विभाग से भी कहूंगा, कि स्पोर्स कॉलेजेज, स्पोर्स होस्तल हमारे हैं, या जन्पदस्तर पर जो कार इसका दोरा इनको जरूर करवाएं, ये लोग अपना अनुभाव वहां सेयर करें, और उनके अनुभाव का लाव, वहां पर हमारे नौदित खिलाडी भी प्राप्त कर सकेंगे, इसकी विवस्ता खेल विभाग अवस्य करें, और मैं इन सभी खिलाडियों से भी इस बारे म के सरकार, आपके हितों का संबर्धन करने के लिए, पूरी प्रत्यवदिता के साथ कारे करेगी, मैं एक बार फिर से, आप सब को हिरते से बढ़ाई देता हूँ, अपनी सुपकामना ये देता हूँ, धन्यबाद, जैहिंद, बहुत बहुत धन्यबाद माननी मुख्यमंद्री महोदय, आपके आशीर वचन के लिए, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती, माननी मुख्यमंत्री महोदे ने आप सभी खिलारियों को संबोधित किया और आप सब शालीनता बनाए रखें, गरिमा बनाए रखें इस कालिक्रम की ये कालिक्रम यहीं पर संपन्न हो रहा है यहाँ पर गरमान ये अतित ही आप प्रस्थान करेंगे और उसके पश्चाथ आप सब अनुशासन के साथ तो देखें सियम्योगी आदतनाद के दोरा और केंट्री बंत्री अनुराग ठाकूर के दोरा उन तमाम खिलाडियों को परशकार राश बित्रन समारो आपने देखा तमाम खिलाडियों को समारित किया गया एशियाई खेलों और पेरा एशियाई खेलों में पदक विजिता जो तमाम खिलाडी हैं उनको सम्मानित किया गया